हाई मेरा नाम वंदरा सरोज है और आज मैं बात करूँगी सोवरेन गोल्ड बोन्ट की जो निक्स्ट सीरीज आई है सीरीज 7 तू 12 के बारे में सीरीज जो 7 है उसका प्राइस क्या है तो सीरीज 8 तू 12 तक आएंगी वो कौन-कौन सी डेट को आएंगी अगर आप ये सीरीज का मतलब है सरकारी गोल्ड का मतलब एक ऐसी investment scheme जो कि सिर्फ गोल्ड में इन्वेस्ट करती है और बॉन्ड का मतलब है एक particular time period के लिए आप बन जाते हो तो basically मैं कहूँ कि 8 साल की एक ऐसी scheme जहां पे आपका पैसा सिर्फ 999 purity की गोल्ड में ही invest होता है और आप इसको certificate की form में इस गोल्ड को खरीदते हो इस पे आपको कोई GST tax नहीं देना होता है जो कि 3% का होता है अगर आपको जोल्ड कोई जोलरी खरीदते हो तो इसमें कोई चोरी होने का डर नहीं होता क्योंकि यह paper की form में होता है यह online mail की form में होता है तो soft या hard copy की form में होता है, सोने की form में या gold jewelry की form में नहीं होता. Sovereign gold bone का price कैसे decide होता है, उसमें आपको return क्या मिलता है, इसका taxation क्या है, इसका particular time period क्या है, और इसके benefits क्या है, या इसकी comparison तुलना, gold ETF से या फिर physical gold से. इसके लिए मैं already एक video बना चुकी हूँ, उसका link इस video के end में भी आपको मिल जाएगा, साथ में आप उपर देखे, यहाँ पर मैंने दिया है, इस पर click करके भी आप वो video देख सकते हूँ. तो यह जो video है, यह सिर्फ 2020-2021 के financial year की 7th to 12th series की information देदे के लिए है. 9th October को RBI ने announcement की थी, कि वो 6 series और लेके आ रहे हैं, Sovereign Gold Bond की Government of India के बिहाब पे. स्क्रीन पे देखिए, financial year 2022-2021 की 7th series जो है, वो आप खरीच सकते हैं 12 October से 16 October के बीच में, और जो इसके holding certificate इश्यू होंगे, आपको वो 20 October को होंगे. 5,051 रुपीज आपको पे करना पड़ेगा, अगर आप किसी बैंक में जाके, physical application form या किसी agent के थुरू, application form भरके offline खरीदे हैं. एक unit जो है, Sovereign Gold Bond की वो एक gram के बराबर होती है, तो एक gram खरीदने के लिए आपको पे करना पड़ेगा, 5,051 रुपे. लेकिन अगर आप इसको online खरीते हैं, और digitally आप इसकी payment करते हैं, लाइक आप UPI के थुरू करते हैं, internet banking के थुरू करते हैं, तो आपको 50 रुपीज पर unit discount तिया जाएगा. तो मैं ये भी कह सकते हूँ कि 50 रुपीज पर gram आपको discount मिलेगा. तो जो unit अगर आप application form भरके खरीते हो, 5,051 रुपीज की थी, तो वही आपको 50 रुपे का पर gram discount देने के बाद, आपको 5,001 रुपया पर gram पे करना पड़ेगा. 7th series के लिए. 8th series जो है Sovereign Gold Bond की, वो open होगी investment के लिए 9 नवंबर से 13 नवंबर के बीच में. और जो इसके holding certificate है, वो issue होंगे 18 नवंबर को. Sovereign Gold Bond की जो 9th series है, financial year 2022-21 के लिए, वो open होगी investment के लिए 28 दिसंबर से 1 जनवरी के बीच में. और इसके जो holding certificate है Sovereign Gold Bond के, वो issue होंगे 5 जनवरी को 9th series के. Sovereign Gold Bond की 10th series open होगी investment के लिए 11 जनवरी से 15 जनवरी 2021 के बीच में. और अगर आप इसमें invest करते हैं, तो जो आपके holding certificate है, वो आपको issue किये जाएंगे 19 जनवरी 2021 को. Sovereign Gold Bond की 11th series, जो की financial year 2022-21 के लिए है. तो आप इसमें invest कर सकते हो, एक फरवरी से 5 फरवरी के बीच में. और जो आपके holding certificate है, वो issue होंगे 9 फरवरी को. अब मैं बात करूंगी financial year 2022-21 की जो last series होगी, मार्च में जो निकलेगी, वो है 12th series. तो आप 1 मार्च से 5 मार्च के बीच में इसमें invest कर सकते हो, इसको खरीद सकते हो, जो इसकी issuance take है, Sovereign Gold Bond के holding certificate की, वो है 9 मार्च 2021. ये थे मेरी वीडियो information देने के लिए Sovereign Gold Bond की 7th से 12th series के बारे में. अगर आपको कोई भी query है, कोई भी doubt है, तो मेरी दो वीडियो और मैंने बनाई है, वो आप जरूर देखें. उसमें मैंने सारी information बहुत अच्छे से कवर की है, Sovereign Gold Bond के बारे में. अगर आपको information अच्छे लगी, तो नीचे like करें. आगर आपको ऐसी ही important वीडियो चाहिए, और सारे updates चाहिए, पैसे से related, तो इस चैनल को अभी subscribe करतें, नीचे subscribe है, तो मिलते हूं नेक्स वीडियो में. बाबाई.